हेलो, गुड मॉर्निंग, जोहार, मैं संजय और आप देख रहे हैं news jharkhand. चलिए जानते हैं आज के मुख्य 25 बड़ी खबरों को।
जमशेदपुर में दो पक्षों में फायरिंग और पथराव, धार्मिक झंडे में मांस बांधने को लेकर विवाद, पुलिस ने की लाठीचार्ज, धारा 144 लगाई। जमशेदपुर में शनिवार रात दो पक्षों में हुए हिंसक झड़प शांत नहीं हुआ है। रविवार की शाम फिर दोनों पक्ष आमने सामने आ गए। इस दौरान जमकर पथराव और फायरिंग की गई, दुकानों में आग लगा दी गई। घटना की सूचना पर भारी संख्या में पुलिस की तैनाती की गई है। धारा 144 लगा दिया गया है। विवाद कदमा चौक में धार्मिक झंडे में मांस का टुकड़ा बांधे जाने को लेकर शुरू हुआ था। मिली जानकारी के अनुसार झंडा लगे स्थल पर रविवार की शाम हिंदू समुदाय के लोग बैठक कर रहे थे। इस दौरान एक पक्ष की ओर से फायरिंग की गई, इसमें कोई घायल नहीं हुआ है। हिंदू समुदाय के लोगों का आरोप है कि दूसरे पक्ष के लोगों ने पथराव किया है। हंगामे को देखते हुए पुलिस ने लाठीचार्ज की और छह उपद्रवियों को गिरफ्तार किया है। हंगामा बढ़ने के बाद पांच दुकानों में आग लगा दी गई। इसके साथ ही कई बाइक और वाहनों को भी आग के हवाले किया गया। वहीं दोनों पक्ष की ओर से पथराव भी किया गया। स्थिति तनावपूर्ण बनी हुई है। इधर घटना की सूचना पर मौके पर एसएसपी, एसडीओ, सीटीएसपी और सभी डीएसपी मौके पर पहुंचे और माहौल को संभालने का प्रयास किया, लेकिन लोग समझने को तैयार नहीं थे। वही हालत को नियंत्रण में करने के लिए मौके पर जैप और क्यूआरटी पहुंची और लाठी चार्ज कर दिया और हवाई फायरिंग की। वही हालत पर काबू पाने के लिए प्रशासन ने पूरे क्षेत्र में धारा 144 लागू कर दी है। सीटीएसपी के विजय शंकर ने माइकिंग कर लोगों को धारा 144 लागू होने की बात कही और अविलंब सड़क से हटने की चेतावनी दे दी। उन्होंने लोगों से कहा है कि तत्काल सड़क को खाली कर दे, नहीं तो उन पर आवश्यक कार्रवाई की जाएगी। आग लगी की घटना की सूचना पर मौके पर फायर ब्रिगेड पहुंची और आग को बुझाने का प्रयास करने लगा। आग की लपटें तेज होने के कारण बड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया गया। इस आग लगी में लाखों का नुकसान होने की संभावना जताई जा रही है। आग लगी में एक कार, एक ऑटो और चार मोटरसाइकिल जलकर खाक हो गई। वहीं कई वाहनों में तोड़फोड़ भी की गई है। वहीं दोनों तरफ से पथराव किया गया। प्रत्यक्षदर्शियों ने बताया है कि उपद्रवियों ने फायरिंग भी की है। पुलिस ने हिंसक भीड़ को काबू करने के लिए आंसू गैस के गोले भी छोड़े। फिलहाल क्षेत्र में भारी संख्या में पुलिस बल तैनात कर दी गई है। छात्र संगठनों ने रांची में निकाला मशाल जुलूस। आज सोमवार को बुलाए गए झारखंड बंद को सफल बनाने का किया आह्वान। झारखंड में नई Niyojan niti को लेकर पूरे राज्य में विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं। साठ चालीस फॉर्मूले पर लाई गई Niyojan niti के खिलाफ राज्य भर में छात्र आंदोलनरत हैं। Niyojan niti के विरोध में 10 अप्रैल यानी आज कई संगठनों के द्वारा झारखंड बंद का आह्वान किया गया है। इसको लेकर राजधानी रांची में झारखंड बंद की पूर्व संध्या पर रविवार को कई संगठनों के द्वारा मशाल जुलूस निकाला गया। मशाल जुलूस में शामिल झारखंड उलगुलान मोर्चा के अध्यक्ष रवि पीटर ने बताया है कि झारखंड राज्य एक अमीर राज्य है, इसके बावजूद भी यहाँ के आदिवासी और मूलवासी गरीबी में गुजर बसर करने को मजबूर हैं, क्योंकि बाहरी लोग राज्य में अपना प्रभाव बढ़ा रहे हैं। ऐसे में सरकार द्वारा लाई गई Niyojan niti कहीं न कहीं झारखंड के स्थानीय और मूलवासियों को और भी ज्यादा कमजोर बना देगी। राज्य के मूलवासियों के जीवन स्तर को बढ़ाने के लिए Niyojan niti में बदलाव करने की आवश्यकता है। वहीं मशाल जुलूस का नेतृत्व कर रहे इमाम सफ़ी ने बताया है कि मशाल जुलूस के माध्यम से झारखंड के 24 जिलों के अभ्यर्थियों से आग्रह करते हैं कि 10 अप्रैल की बंद को सफल बनाने में सहयोग करें ताकि राज्य सरकार नई Niyojan niti में बदलाव लाने को बाध्य हो सके। वहीं उन्होंने कहा कि सरकार की ओर से बंद को असफल बनाने का प्रयास किया जा रहा है। कई लोगों को प्रशासन की ओर से रोकने का प्रयास किया गया है, लेकिन छात्रों का आक्रोश ही बंद को सफल बनाएगा और सरकार हमारी मांग पर विचार के लिए बाध्य होगी। कोरोना को लेकर स्वास्थ्य विभाग alert, railway station, bus stand पर कोविड जांच करने का दिया निर्देश। झारखंड राज्य में कोरोना संक्रमण को लेकर स्वास्थ्य विभाग अलर्ट मोड पर है। इससे लेकर सूबे के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने 9 अप्रैल रविवार को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से सभी जिलों के डीसी और सिविल सर्जन के साथ बैठक की। इस दौरान उन्होंने निर्देश देते हुए कहा है कि कोरोना से प्रभावित राज्यों से झारखंड आने वाले लोगों पर विशेष तौर पर निगरानी की जाए। जांच के बाद अगर किसी में भी कोरोना के लक्षण पाए जाते हैं तो उनका रेड रैपिड एंटीजन टेस्ट और आरटीपीसीआर जांच की जाएगी। संक्रमित मरीजों के सैंपल का जीनोम सीक्वेंसिंग भी कराया जाएगा ताकि वेरिएंट का पता चल सके। इसके साथ ही रेलवे स्टेशन और बस स्टैंड पर कोरोना जांच शुरू करने का निर्देश दिया गया है। वहीं सभी जिलों के उपायुक्तों और सिविल सर्जन को अपने अपने जिले में कोरोना की जांच की गति तेज करने को कहा गया है। इस दौरान रांची, जमशेदपुर और देवघर डीसी और सिविल सर्जन को विशेष रूप से एहतियात बरतने का निर्देश दिया गया। झारखंड में पंचायत सचिव परीक्षा का रिजल्ट हुआ जारी, कुल 1633 अभ्यर्थी हुए सफल। बड़ी खबर झारखंड से, जहां जेएसएससी ने पंचायत सचिव भर्ती परीक्षा का आंशिक रिजल्ट जारी कर दिया है। इंटरमीडिएट स्तर की इस परीक्षा में ग्रामीण विकास विभाग के तहत पंचायत सचिव के पद पर 1517 और बैकलॉग भर्ती के तहत कुल 116 अभ्यर्थियों का अंतिम रूप से चयन किया गया है। कुल मिलाकर 1633 अभ्यर्थियों का चयन किया गया है। अभ्यर्थी आयोग के वेबसाइट www.jssc.in पर जाकर अपना रिजल्ट देख सकते हैं। Niyojan niti का विरोध कर रहे छात्रों में दो फाड़, जानिए कैसे शुरू हुआ विवाद। झारखंड में साठ चालीस आधारित नई Niyojan niti का कई छात्र संगठन विरोध कर रहे हैं। झारखंड स्टेट स्टूडेंट यूनियन के द्वारा बजट सत्र के आखिरी दिन विधानसभा घेराव कर अपना विरोध दर्ज कराया गया। साथ ही छात्रों के द्वारा डिजिटल आंदोलन भी किया गया। ट्विटर पर साठ चालीस नए चलतों के नारे के साथ सरकार की नई Niyojan niti का जमकर विरोध हुआ और करीब साढ़े तीन लाख ट्वीट किए गए। लेकिन अब छात्र संगठनों में दो मत सामने आ रहे हैं। पूरा विरोध दो गुटों में बढ़ गया है। जानकारी हो कि झारखंड यूथ एसोसिएशन और झारखंड स्टेट स्टूडेंट यूनियन ने बीते कुछ दिनों पहले नई Niyojan niti के विरोध में 8 अप्रैल को मुख्यमंत्री आवास घेराव, 9 अप्रैल को मसाल जुलूस और आगामी 10 अप्रैल को झारखंड बंद आहूत किया था। लेकिन राज्य के शिक्षा मंत्री रहे जगरनाथ महतो के निधन के बाद झारखंड स्टेट स्टूडेंट यूनियन ने प्रेस वार्ता बुलाया और यह ऐलान किया कि जगरनाथ महतो के सम्मान में कार्यक्रम को स्थगित कर दिया गया है और 19 अप्रैल को झारखंड बंद बुलाया गया है। इसके बाद झारखंड यूथ एसोसिएशन ने बीते शनिवार को प्रेस वार्ता कर यह जानकारी दी कि उनके द्वारा झारखंड बंद तय तारीख को ही किया जाएगा। साथ ही केंद्रीय संयोजक इमाम सफ़ी ने कहा है कि हमने तैयारी कर ली है और हम अड़िग हैं। बता दें कि 10 अप्रैल यानी आज आहूत झारखंड बंद को झारखंड यूथ एसोसिएशन, झारखंड उलगुलान मार्च, पंच परगना फाइटर, आदिवासी छात्र संघ, आमिया, आदिवासी मूलवासी संगठनों ने इसे समर्थन दिया है। ऐसे में यह साफ तौर पर कहा जा सकता है कि झारखंड में नई Niyojan niti का विरोध कर रहे छात्रों में आपस में विवाद हो गया है। दो अलग अलग विचार और नेतृत्व के साथ यह प्रदर्शन चल रहा है। ऐसे में इस विरोध में मजबूती जस की तस रहती है, बढ़ती है या घटती, यह आने वाला समय बताएगा। फिलहाल सोमवार यानी आज झारखंड बंद है, जिसमें झारखंड स्टेट स्टूडेंट यूनियन हिस्सा नहीं ले रही है। Niyojan niti के विरोध में आदिवासी संगठनों का 10 अप्रैल का झारखंड बंद वापस, अनिश्चितकालीन चक्का जाम भी स्थगित। झारखंड में प्रखंडवार Niyojan niti लागू करने की मांग के समर्थन में आदिवासी संगठनों ने 10 अप्रैल 2023 को झारखंड बंद का आह्वान किया था। इस बंद को वापस ले लिया गया है। आदिवासी सेंगेल अभियान के प्रमुख एवं पूर्व सांसद सालखान मुर्मू ने 9 अप्रैल को यह जानकारी दी। सालखान मुर्मू ने इसके साथ ही यह भी कहा है कि 11 अप्रैल से सरना धर्म कोड और मरांग बुरु बचाओ समेत कई मांगों के समर्थन में पांच राज्यों में अनिश्चितकालीन चक्का जाम का फैसला लिया गया था, उसे भी फिलहाल स्थगित किया जाता है। सालखान मुर्मू ने रविवार को बताया है कि प्रखंडवार Niyojan niti को लागू करने और कराने की मांग के समर्थन में आदिवासी सेंगल ने 10 अप्रैल 2023 को झारखंड बंद का आह्वान किया था। फिलहाल इस बंद को वापस लिया जाता है। उन्होंने कहा है कि बंद तो वापस लिया जा रहा है, लेकिन प्रखंडवार Niyojan niti लागू करने के समर्थन में सेंगल का आंदोलन लगातार जारी रहेगा। इसके तहत हर प्रखंड में विरोध प्रदर्शन किया जाएगा। सेंगल और आदिवासी संगठनों के समर्थक धरना प्रदर्शन भी करेंगे। नेताजी सुभाष चंद्र बोस गोमो जंक्शन पर हुआ हादसा, बरवाडीह गोमो सवारी गाड़ी हुई बेपटरी। धनबाद में नेताजी सुभाष चंद्र बोस जंक्शन में रविवार 9 अप्रैल को अचानक अफरा तफरी मच गई। प्लेटफॉर्म नंबर पर डाउन बरवाडीह गोमो सवारी गाड़ी की एक बोगी बेपटरी हो गई। अचानक घटी घटना से यात्री थोड़े समय के लिए स्तब्ध हो गए। उन्हें कुछ समझ में नहीं आया कि यह क्या हुआ। घटना की सूचना मिलने के बाद आनन फानन में रेल अधिकारी मौके पर पहुंचे। स्थिति को काबू में लिया गया। इसमें किसी के हताहत होने की सूचना नहीं है। बेपटरी हुई बोगी को ठीक कराकर यार्ड में भेज दिया गया। आशंका जताई जा रही है कि रेल पटरी के पेसिंग पॉइंट बदलने के कारण यह घटना घटी। घटना की सूचना मिलते ही chief yard master BC Mandal, RPF inspector Vijay Shankar सहित काफी संख्या में विभागीय अधिकारी तथा कर्मचारी मौके पर पहुंचे और स्थिति को जो है नियंत्रित किया। गनीमत रही कि इस हादसे में यात्रियों को किसी प्रकार की कोई हानि नहीं हुई है। मंदिर में चोरी तोड़फोड़ के विरोध में 11 को मसाल जुलूस, 12 को नामकुम बंद। सांसद संजय सेठ ने कही यह बात। झारखंड की राजधानी रांची के नामकुम में शुक्रवार देर रात उनिडीह स्थित प्रसिद्ध शिव लोकधाम मरासिल्ली पहाड़ पर स्थित मंदिर में चोरी एवं तोड़फोड़ से लोगों में आक्रोश है। रविवार को ट्रस्ट के सदस्यों ने सामाजिक संगठन के लोगों के साथ बैठक की। घटना की जानकारी लेने सांसद संजय सेठ, पूर्व विधायक राजकुमार पाहन भी पहाड़ पहुंचे। सभी ने एक स्वर में इस घटना की निंदा की। रांची के लोकसभा सांसद संजय सेठ ने सवाल खड़ा करते हुए कहा है कि हमेशा सनातन धर्म को ही क्यों निशाना बनाया जाता है, धार्मिक स्थल से छेड़छाड़ बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। इधर पूर्व विधायक राजकुमार पाहन ने कहा है कि सामाजिक माहौल बिगाड़ने का प्रयास किया जा रहा है।
जिससे धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंचती है। उन्होंने जनमानस के साथ विरोध करने की बात कही। बैठक में घटना के विरोध में 10 अप्रैल को वरीय अधिकारियों को आवेदन देने का फैसला हुआ है। साथ ही कहा गया है कि 11 अप्रैल की शाम को सिद्धगोड़ा जोड़ा मंदिर से सदाबहार चौक तक आक्रोश मार्च सह मसाल जुलूस निकाला जाएगा। 12 अप्रैल को नामकुम बंद का भी आह्वान किया गया है। रेल रोको आंदोलन को लेकर कुर्मी समाज दो फाड़ में, एक ने जाम वापस लिया, दूसरे का जारी। कुर्मी को अनुसूचित जनजाति एसटी में शामिल करने की मांग को लेकर 5 अप्रैल 2023 से अनिश्चितकालीन रेल रोको आंदोलन के तहत कुर्मी समाज दो फाड़ हो गया है। आदिवासी कुर्मी समाज ने रेल जाम वापस लिया है, जबकि पश्चिम बंगाल कुर्मी समाज की घाघरा घेरा सड़क जाम आंदोलन जारी है। आदिवासी कुर्मी समाज ने यात्रियों की परेशानी और सरकार से वार्ता की बात बताते हुए आंदोलन वापस लिया, जबकि पश्चिम बंगाल कुर्मी समाज ने आंदोलन जारी रखने की बात कही है। बता दें कि पश्चिम बंगाल सरकार ने 10 अप्रैल यानी आज आंदोलनकारियों से वार्ता के लिए आमंत्रित किया गया है। नाव में पर्यटक बैठाने को लेकर पतरातू डैम पर खूनी संघर्ष, दो दर्जन घायल, कई रिम्स रेफर। पतरातू डैम रविवार को जंग का मैदान बन गया। पर्यटकों को नाव में बैठाने को लेकर दो गुटों के बीच हिंसक झड़प हुई, दो दर्जन लोग घायल हो गए। घटना को लेकर मिली जानकारी के अनुसार नाविक संघ जियाउल और महफूज के दो गुटों के लोग आपस में भिड़ गए। इस मारपीट में नाविक संघ के दो दर्जन से अधिक लोग के घायल होने की सूचना है। बताया जा रहा है कि एक नाविक संघ ग्रुप के द्वारा अपने स्थान को ट्रांसफर कर दूसरे जगह स्टीमर लगाने को लेकर विवाद हुआ। घटना की सूचना मिलने पर पतरातू पुलिस घटनास्थल पर पहुंची तो मामला शांत हुआ। नाविक संघ के लोगों का कहना है कि डैम परिसर में तनाव की सूचना शनिवार की रात ही पुलिस को दी गई थी। बताया गया था कि कभी भी यहां विवाद उत्पन्न हो सकता है। इसके दूसरे दिन विवाद हो गया। डैम में नाविकों के बीच मारपीट में महिला और पुरुष दोनों घायल हुए हैं। घायलों को स्थानीय अस्पताल, साई नर्सिंग होम और सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र पतरातू में भर्ती कराया गया है। वहीं कई घायलों की स्थिति अधिक खराब होने के कारण उन्हें बेहतर इलाज के लिए रिम्स रेफर किया गया है। सचिवालय घेराव में 11 को जमशेदपुर से भाग लेंगे हजारों कार्यकर्ता। सांसद भाजपा की ओर से 11 अप्रैल को सचिवालय घेराव में जमशेदपुर से हजारों की संख्या में भाजपा कार्यकर्ता भाग लेंगे। यह जानकारी सांसद विद्युत वरण महतो ने पार्टी कार्यालय में आयोजित प्रेस वार्ता में दी। उन्होंने कहा कि मौजूदा हेमंत सरकार की विफलता के खिलाफ यह घेराव हो रहा है। राज्य सरकार हर मोर्चे पर विफल है। सरकार ने अपने मैनिफेस्टो में कई घोषणाएं की थी, लेकिन अब तक उन पर अमल नहीं हुआ है। इस घेराव के माध्यम से हेमंत सरकार से उनकी घोषणाओं को लागू करने की मांग की जाएगी। राज्य में वर्तमान स्थिति काफी दयनीय है। विधि व्यवस्था, रोजगार, महिला सुरक्षा और किसानों का हाल बुरा है। इस सरकार में डॉक्टर, वकील, जज, पत्रकार, सुरक्षाकर्मी, महिला कोई भी सुरक्षित नहीं है। हेमंत सोरेन के नेतृत्व वाली महागठबंधन सरकार राज्य की जनता को सुरक्षा देने में पूर्ण रूप से विफल रही है। आए दिन नक्सली हमले हो रहे हैं, महिला हिंसा की घटनाएं बढ़ी हैं। रांची जैसे शहर में राजभवन की दीवारों पर नक्सली धमकी भरे पोस्टर चिपका रहे हैं। सांसद ने कहा कि झारखंड में सत्ता परिवहन के साथ ही हिंसा की घटनाएं तेज हो गई है। इसका सबसे बड़ा कारण हेमंत सरकार की राजनीतिक इच्छा शक्ति में कमी है। भाजपा एक सशक्त विपक्ष के रूप में जनता की आवाज बनकर खड़ी है। पार्टी ने सड़क से सदन तक राज्य सरकार की जन विरोधी नीतियों का खुलकर विरोध किया है। इन सब मुद्दों को लेकर सचिवालय का घेराव हो रहा है। 30 जून तक बिजली बिल ब्याज माफी योजना का ले सकते हैं लाभ। झारखंड बिजली वितरण निगम लिमिटेड की एक मुफ्त समाधान योजना 2023 का लाभ 30 जून तक लिया जा सकता है। यह जानकारी जमशेदपुर एरिया बोर्ड के जीएम श्रवण कुमार ने दी। उन्होंने बताया कि वैसे उपभोक्ता जिनका बिल ज्यादा बकाया है उनके लिए बिल ब्याज माफी योजना चल रही है। उपभोक्ताओं पर बिजली बिल के साथ ब्याज के ज्यादा बोझ को देखते हुए सरकार के निर्देशानुसार बिजली निगम ने सभी प्रखंडों में बिजली बिल ब्याज माफी योजना चल रही है। संबंधित उपभोक्ता अपने प्रखंडों में चल रहे बकाया बिजली बिल माफी योजना शिविर में जाकर इसका लाभ ले सकते हैं। शिविर में उपभोक्ताओं को सिर्फ मूलधन जमा करना पड़ेगा, जो ब्याज की राशि है उसे माफ कर दिया जाएगा। शिविर का लाभ उन उपभोक्ताओं को मिलेगा। दिवंगत मंत्री जगरनाथ महतो के पैतृक गांव में लगेंगे अष्ट धातु की आदमकद प्रतिमा, स्मारक स्थल भी बनेंगे। झारखंड सरकार के दिवंगत मंत्री जगरनाथ महतो के पैतृक गांव अलारगो में अष्ट धातु की आदमकद प्रतिमा लगाने की बात कही गई। वहीं स्मारक स्थल बनाने को लेकर स्थल का चयन किया गया। स्मारक स्थल और आदमकद प्रतिमा बीएड कॉलेज मैदान में लगाने की बात कही गई है। राज्य मंत्री का दर्जा प्राप्त योगेंद्र महतो सहित अन्य दलों से उपस्थित नेता एवं ग्रामीणों की उपस्थिति में दिवंगत मंत्री के पुत्र अखिलेश महतो एवं भाई बैजनाथ महतो के अनुसार स्थल देखा गया है। कहा गया है कि स्मारक का निर्माण कार्य जल्द शुरू होगा। वहीं बोकारो जिला अंतर्गत भंडारीदाह में सर्वदलीय श्रद्धांजलि सभा के आयोजन में काफी संख्या में लोगों का जुटान हुआ। रविवार दोपहर तीन बजे भंडारीदाह में दिवंगत मंत्री जगरनाथ महतो के निधन पर सर्वदलीय श्रद्धांजलि सभा का आयोजन हुआ। सभा में बेरमो, फुसरो, नावाडी, सुरही, डुमरी, चंद्रपुरा, दुगदा, बोकारो, गोमिया, जरीडीह, चास, चंदन कियारी, पेटरवार आदि क्षेत्रों से काफी संख्या में विभिन्न राजनीतिक दलों एवं झामुमो के कार्यकर्ता एवं नेता उपस्थित थे। हेमंत सरकार को बदलने का वक्त आ गया। कांग्रेस लोकतंत्र की हत्या करने वाली पार्टी। लक्ष्मीकांत वाजपेयी। भारत एक लोकतांत्रिक देश है, इस देश में किसी की आवाज को नहीं दबाया जा सकता। कांग्रेस के लोग जो बोल रहे हैं कि उनके नेता को लोकसभा में बोलने नहीं दिया गया तो वे गलत कह रहे हैं, जबकि लोकतंत्र की हत्या करने वाली पार्टी खुद कांग्रेस है। यह बातें भाजपा के झारखंड प्रभारी लक्ष्मीकांत वाजपेयी ने रविवार को रांची हवाई अड्डे पर पत्रकारों से कही। उन्होंने यह भी कहा कि झारखंड की हेमंत सरकार को बदलने का समय आ गया है। संवैधानिक तरीके से वर्तमान सरकार को भाजपा के कार्यकर्ता हटाने का काम करेंगे। उन्होंने कहा कि झारखंड में भ्रष्टाचार, महंगाई, महिलाओं की सुरक्षा जैसी कई समस्याएं हैं। इन सभी समस्याओं के निदान के लिए भाजपा जनता के बीच जाएगी, लोगों को जागरूक किया जाएगा।
रांची के किशोरगंज में ताबड़तोड़ फायरिंग करने वाले छह आरोपी गिरफ्तार। रांची के सुखदेव नगर थाना क्षेत्र में बीते शनिवार 8 अप्रैल को किशोरगंज आनंद नगर रोड नंबर एक में आपसी विवाद में गोलीबारी की घटना हुई थी। अपने वर्चस्व की लड़ाई में एक गुट के द्वारा ताबड़तोड़ फायरिंग की गई थी। करीब 20 से 25 लोगों ने इलाके में 8 से 10 राउंड फायरिंग की थी। इस मामले में अब पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है। पुलिस ने कार्रवाई करते हुए गुप्त सूचना के आधार पर छापेमारी की और कुल छह आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया। लालपुर कोकर रोड के किनारे अब नहीं बिकेंगे नॉनवेज, बेचने वालों पर 11 अप्रैल से होगी कार्रवाई। राजधानी के लालपुर कोकर रोड में अब सड़क पर नॉनवेज नहीं बिकेंगे, बेचने वालों पर मंगलवार यानी 11 अप्रैल से कार्रवाई होगी। दरअसल लालपुर स्थित डिस्टिलरी वेंडर मार्केट में चौहत्तर दुकानदारों को जगह उपलब्ध करा दी गई है। नॉनवेज बेचने वाले दुकानदारों को सोमवार यानी 10 अप्रैल तक शिफ्ट करने का निर्देश दिया गया है। इसके बाद लालपुर कोकर मार्ग पर डिस्टिलरी पुल के आसपास नॉनवेज बेचने वाले दुकानदारों के खिलाफ रांची नगर निगम कार्रवाई करेगा। निगम की ओर से चेतावनी दी गई है कि निर्देश नहीं मानने वाले के खिलाफ जुर्माना लगाने के साथ उनका सामान भी जब्त किया जाएगा। पुल के पास लगने वाले जाम से लोगों को राहत दिलाने के लिए ही नगर निगम की ओर से दुकानदारों से कहा गया है कि वे मार्केट में दुकान लगाएं। निगम का कहना है कि लालपुर कोकर मार्ग पर मटन, चिकन और मछली विक्रेताओं को दुकानें आवंटित करा दी गई है। अगर उन्होंने 10 अप्रैल तक दुकान नहीं लगाई तो 11 अप्रैल से मार्केट के बाहर फुटपाथ पर दुकान दुकानों को लगाने नहीं दिया जाएगा। भाजपाइयों ने बनाई मानव श्रृंखला, हेमंत सरकार के खिलाफ की नारेबाजी। राज्य की हेमंत सोरेन सरकार की नीतियों के खिलाफ भाजपा ने 11 अप्रैल को रांची में सचिवालय घेराव की घोषणा की है। वहीं घेराव को सफल बनाने के लिए भाजपाइयों ने 9 अप्रैल की सुबह चिरकुंडा शहीद चौक के समीप मानव श्रृंखला बनाई, जहां वर्तमान जेएमएम सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी किया। इस दौरान अभियान का नेतृत्व कर रहे चिरकुंडा नगर परिषद के उपाध्यक्ष जयप्रकाश सिंह ने मीडिया से कहा कि वर्तमान जेएमएम की हेमंत सरकार भ्रष्टाचारी निकम्मी सरकार है। हेमंत सरकार हटाने के लिए 11 अप्रैल को पूरे प्रदेश के भाजपा कार्यकर्ता रांची जाएंगे और झारखंड सचिवालय का घेराव कर हेमंत सरकार हटाने का मांग करेगी। पद्मश्री से सम्मानित होकर लौटे डॉक्टर जामुन सिंह सोय, रांची एयरपोर्ट में हुआ जोरदार स्वागत। पद्मश्री से सम्मानित होकर डॉक्टर जामुन सिंह सोय 9 अप्रैल रविवार को दिल्ली से रांची लौटे। इस मौके पर सिंहभूम आदिवासी समाज और रांची की ओर से एयरपोर्ट में उनका जोरदार स्वागत किया गया। डॉक्टर सोय को हो भाषा साहित्य के संरक्षण और विकास में योगदान के लिए पद्मश्री से सम्मानित किया गया। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने राष्ट्रपति भवन में नागरिक अलंकरण समारोह में 5 अप्रैल बुधवार को पद्मश्री डॉक्टर जामुन सिंह सोय को पद्म पुरस्कार 2023 प्रदान किया। बता दें कि इसके लिए भारत सरकार ने गणतंत्र दिवस की पूर्व संध्या पर पद्म पुरस्कार विजेताओं के नामों की घोषणा की थी।
कुर्मी समाज का आंदोलन जारी, रेलवे ने टाटा गोड्डा साप्ताहिक ट्रेन सोमवार को किया रद्द। कुर्मी समाज अनुसूचित जनजाति की सूची में शामिल होने के लिए लगातार आंदोलन कर रहा है। वहीं अब आंदोलन ने तेजी पकड़नी शुरू कर दी है, जिसके कारण चार दिनों से ट्रेनों की परिचालन काफी प्रभावित हुई है। इसे लेकर रेलवे प्रशासन द्वारा हर दिन ट्रेनों को रद्द किया जा रहा है। वहीं लगातार हो रहे आंदोलन को देखते हुए रेलवे प्रशासन द्वारा 10 अप्रैल यानी आज सोमवार को टाटा से प्रस्थान करने वाली गाड़ी संख्या अठारह अठारह पाँच टाटा गोड्डा एक्सप्रेस साप्ताहिक ट्रेन को रद्द कर दिया है। इसी वजह से मंगलवार 11 अप्रैल को गोड्डा से प्रस्थान करने वाली गाड़ी संख्या अठारह अठारह छह गोड्डा टाटा एक्सप्रेस को भी रद्द कर दिया गया है। मालूम हो कि रेल चक्का जाम आंदोलन के कारण बीते 5 अप्रैल से टाटा नगर से बिहार एक भी ट्रेन नहीं गई है, जिसकी वजह से यात्रियों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। पटना के दो छात्र हुंडरू फॉल में डूबने से बचे। पटना के बिहटा स्थित थ्री कोचिंग सेंटर के दो छात्र आदित्य कुमार 18 वर्षीय और सानो कुमार 19 वर्षीय को रविवार की दोपहर हुंडरू फॉल में डूबने से बचा लिया गया। स्थानीय पर्यटक मित्र एवं जो है दुकानदारों के प्रयास से दोनों छात्रों को डूबने से बचा गया। श्री कोचिंग सेंटर के छात्र दोपहर दो बजे के करीब पटना से हुंडरू फॉल पहुंचे थे। इस घटना की जानकारी मिलते ही सिकिदरी थाना के पुलिस मौके पर पहुंची और जांच में जुट गई।